Okay, so today particularly we will discuss about uh, angiospermic family, plant division angiosperms, जिनको फ्लावरिंग प्लांट्स भी बोलते हैं। तो फ्लावरिंग प्लांट्स के अंदर जो फैमिलीज का मेन क्लासिफिकेशन किया जाता है वो फ्लावर के बेस पे ही किया जाता है, ठीक है। तो जब भी हम किसी फैमिली का FLORAL DISCRIPTION लिखते हैं, before discussing the Solanaceae particularly, जब भी FLORAL DISCRIPTION लिखा जाता है, ओके, तो एक पर्टिकुलर सीरीज में लिखा जाता है। फ्लोरल से पहले आप चाहें तो वेजिटेटिव DESCRIPTION भी दे सकते हैं। वेजिटेटिव में आप जो है रूट, स्टेम और लीफ के बारे में बता सकते हैं। सो मोस्टली कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स ही होते हैं। अगर फैमिली डायकॉट की फैमिली है, फॉर एग्जांपल सोलेनेसी, तो हम रूट लिख सकते हैं कि टैप रूट सिस्टम होता है, ठीक है। स्टेम का नेचर हम लिख सकते हैं जिस भी तरह का वो है, मेसोफाइट है, हाइड्रोफाइट है, या कैसे प्लांट है, कैसा उनका टेक्सचर है स्टेम का। लीफ के बारे में भी हम लिख सकते हैं, वेनेशन क्या है, फाइलोटेक्सी क्या है, डायकॉट है तो रेटिकुलेट वेनेशन होगी, वेनेशन लीफ जो है वेनेशन क्या है, पैरेलल है या रेटिकुलेट है, तो डायकॉट में रेटिकुलेट होगी। उसके अलावा फाइलोटेक्सी बता सकते हैं, अपोजिट है, अल्टरनेट है। तो इस तरह के कुछ कैरेक्टर हम वेजिटेटिव में लिख सकते हैं। ऑल दो मेन जो कैरेक्टर होते हैं वो होते हैं FLORAL DISCRIPTION या फ्लोरल कैरेक्टर्स। तो फ्लोरल कैरेक्टर जब भी लिखते हैं एक पर्टिकुलर सीक्वेंस में लिखते हैं। सीक्वेंस क्या होता है, सबसे पहले इन्फ्लोरेसेंस लिखी जाती है, ठीक है, कि पूरा जो बंच ऑफ फ्लावर्स है या जो फ्लावर्स की अरेंजमेंट है मेन स्टेम पर या ब्रांच पर, वो किस तरह की है। उसके बाद फ्लावर के कैरेक्टर लिखे जाते हैं, कुछ कॉमन कैरेक्टर फ्लावर के, क्या फ्लावर बाइसेक्सुअल है, क्या फ्लावर पेडिसिलेट है, ब्रैक्टिएट है या ई ब्रैक्टिएट है, सिमेट्री क्या है फ्लावर की, ठीक है, ये सब चीजें लिखी जाती हैं। फिर पर्टिकुलरली फ्लावर में भी हम सबसे पहला होर्ल जो होता है कैलिक्स, उसके बारे में लिखते हैं। कैलिक्स में जो यूनिट होती है सेपल, सेपल का नंबर, क्या सेपल्स फ्यूज्ड हैं, क्या सेपल्स फ्री हैं, क्या वो इंफीरियर है, क्या सुपीरियर है, क्या परसिस्टेंट है, या जो भी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं कैलिक्स के वो हम लिख सकते हैं। एक मैक्सिमम नंबर ऑफ लिस्ट हो सकती है कैरेक्टरिस्टिक्स की, जरूरी नहीं है सारे कैरेक्टर लिखने, जो मेनली यूज किए जाते हैं कुछ तीन या चार कैरेक्टर वो हम लिख सकते हैं। उसके अलावा कोरोला लिखे जाते हैं, पेटल्स कैसे हैं, क्या पेटल फ्यूज है, क्या पेटल फ्री है, इंफीरियर है, सुपीरियर है, ठीक है, एस्टिवेशन क्या है पेटल्स की। नेक्स्ट होल जो होता है कैलेक्स कोरोला के बाद वो होता है एंड्रोशियम, तो फिर हम सीरीज में एंड्रोशियम लिखते हैं। एंड्रोशियम की यूनिट होती है स्टेमन, स्टेमन का नंबर, स्टेमन आपस में कैसे अरेंज है, किसी दूसरे होल से कैसे अरेंज है, क्या एंथर मोनोथिकस है, क्या एंथर बायाथिकस है, इंट्रोज है, एक्सट्रोज है, क्या इंफीरियर है या सुपीरियर है, ठीक है। देखिए कैलेक्स कोरोला और एंड्रोशियम इंफीरियर हो जाते हैं अगर ओवरी सुपीरियर हो तो, अगर ओवरी इंफीरियर है तो ये तीनों सुपीरियर हो जाते हैं। नेक्स्ट हम लिखते हैं गाइनोशियम।
यानी कि फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट। गाइनोशियम की यूनिट होती है कार्पल्स, कितने कार्पल प्रेजेंट है, कितने चैम्बर है ओवरी में, क्या सिन कार्पस ओवरी है यानी कार्पल्स फ्यूज है या कार्पल्स फ्री है, एपोकार्पस है, प्लेसेंटेशन कैसी है मेनली वो लिखते हैं हम, ठीक है। और उसके बाद आप चाहें तो फ्रूट भी लिख सकते हैं। और उसके बाद लिखा जाता है FLORAL फार्मूला। पूरी फैमिली में जो या जो पूरा जो फ्लावर है उसका फार्मूला क्या है, फार्मूले के लिए भी कुछ रूल्स हैं जो हम पढ़ेंगे। और उसके बाद ड्रॉ किया जाता है FLORAL डायग्राम। अपर एक्सिस से जब आप किसी फ्लावर को देखते हैं तो वो किस तरह का दिखाई देगा, वो कहलाता है उसका FLORAL डायग्राम, ठीक है। तो ये सारी चीजें हम FLORAL DESCRIPTION में लिखते हैं और इसी सीक्वेंस में लिखते हैं। मैक्सिमम चीजों को सेमी टेक्निकल लैंग्वेज में ही लिखा जाता है, सेमी टेक्निकल लैंग्वेज। टैक्सोनॉमी का रूल है कि जब भी आप FLORAL DESCRIPTION लिखें सेमी टेक्निकल लैंग्वेज में लिखें। कैलिक्स में आप ये नहीं लिखें कि the number of sepals is 5, no need to write this phrase that number of sepals is 5, direct simply write 5 sepals और sepals 5। Okay, write directly gamosepalous. The word gamosepalous is a semi-technical language. We don't, uh, we need not to write that the sepals are fused with each other. The phrase that sepals are fused with each other is can be represented by only a single word, that is gamosepalous. So semi-technical language में हमें FLORAL DESCRIPTION को लिखना चाहिए। So now we will start with the Solanaceae family. So firstly बात करते हैं Solanaceae family की। Solanaceae family जो है उसका टाइप जीनस, टाइप जीनस एक मेन जीनस होता है जिसके साथ अदर नेम्स को असाइन किया जाता है। तो टाइप जीनस जो है वो होता है सोलेनम। मोस्टली जो प्लांट है उनमें जीनस सोलेनम ही लिखा जाता है, उसके साथ डिफरेंट डिफरेंट स्पीसीज के अकॉर्डिंग अलग-अलग प्लांट होते हैं, ठीक है। इसको पोटैटो फैमिली भी बोलते हैं क्योंकि इसका मेन मेंबर या मोस्ट कॉमन मेंबर जो है वो पोटैटो है। ऑल दो पोटैटो का फ्लावर हम जनरली नहीं देखते क्योंकि अ, पोटैटो का वेजिटेटिव पार्ट जो है, ठीक है, और वो भी मॉडिफाइड स्टेम, उसी को हम कल्टीवेट करते हैं, उसी को हम खाते हैं। तो फ्लावर फ्रूट बनते हैं। बॉट-, अ, बॉटनिकली टोमेटो जो है वो फ्रूट नहीं है, सॉरी पोटैटो, पोटैटो जो हम खाते हैं वो मॉडिफाइड स्टेम है, इसीलिए जनरली हम एवरीडे लाइफ में या नॉर्मल लाइफ में बहुत रेयरली पोटैटो के फ्लावर को देख पाते हैं। अदरवाइज अगर हम फ्लावरिंग स्टेज देखेंगे पोटैटो की तो वो भी क्या है, उसके फ्लावर सोलेनेसी का ही मेंबर है, तो सोलेनेसी मेंबर्स जैसे फ्लावर होते हैं वैसे ही पोटैटो के फ्लावर होंगे। तो कुछ मेंबर्स की अगर मैं बात करूँ या कुछ स्पीसीज की बात करें तो सबसे कॉमन मेंबर हो गया potato. Okay, you should know the botanical name Solanum, type genus है, स्पीसीज है ट्यूबरोसम। पोटैटो के अलावा पिटूनिया एक ऑर्नामेंटल प्लांट है, पिटूनिया हाइब्रिडा बॉटनिकल नेम होता है, ठीक है। उसके अलावा दतूरा भी सोलेनेसी का मेंबर है, दतूरा स्ट्रेमोनियम और दतूरा इनॉक्सिया दो स्पीसीज होती है इंडिया में। एक सोलेनम निग्रम, ये भी सोलेनेसी का मेंबर है। मेन ऑर्नामेंटल प्लांट है पिटूनिया, दतूरा वाइल्ड है, पोटैटो कल्टीवेटेड है, सोलेनम निग्रम भी एक वाइल्ड प्लांट है, ठीक है। ये कुछ मेंबर्स हैं कॉमन सोलेनेसी फैमिली के। This, these are the flowers of potato. 5 petals हैं, 1 2 3 4 5 पेटल्स आपस में फ्यूज हैं, फ्री नहीं है, ठीक है। ऑल्दो इसमें ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर तो नहीं दिख रहा है, but they are fused. Tube इसलिए नहीं दिख रही है क्योंकि इसके जो स्टेमन्स है वो एक्सट्रोज है, बाहर की तरफ आए हुए हैं। हालाँकि इंट्रोज होते हैं बट एक दो जीनस में वेरी करती हैं ये कंडीशंस, ठीक है। ये इसके स्टेमन्स है, ये फिलामेंट है, ये जो है स्टिग्मा है, इसके अंदर स्टाइल रहा है और नीचे ओवरी है। ओके, इस तरह से अरेंजमेंट है ये प्लांट का। तो पेटल जो आपस में फ्यूज है, 5 नंबर है, स्टेमन भी 5 होते हैं इसमें, stamens are also 5। So this is potato flower. This is the another member of Solanaceae, that is petunia. Petunia हमारे कॉलेज में भी बहुत है, ठीक है। In our institution we can watch these flowers. So hybrid varieties में पेटल्स कलर मिक्स भी होते हैं। यहाँ पर एक प्योर कलर है पर्पल व्हाइट इस तरह से। तो यहाँ देखिए ट्यूब बनी हुई है, this is one petal, this is another petal, second one, this is third petal, this is fourth petal and this is fifth petal, ठीक है। 5 पेटल इसमें भी टोटल। यहाँ पर एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर भी बनी हुई है क्योंकि यहाँ जो स्टेमन है वो इंट्रोज है, इनसाइड है, अंदर की तरफ। तो स्टेमन यहाँ भी 5 ही होते हैं, 5 स्टेमन, 5 ही पोटैटो में थे, 5 ही पेटल्स हैं। कैलिक्स दिख नहीं रहे, सेपल्स, सेपल्स भी 5 होते हैं। ओवरी जो होती है, ओवरी में कार्पल्स का नंबर 5 नहीं होता, कार्पल्स 2 होते हैं। सोलेनेसी का फीचर है कि कार्पल्स 2 होते हैं ओवरी में, ठीक है। अभी कार्पल क्या है, चैम्बर क्या है, वो भी हम डिस्कस करेंगे। So this is petunia, this is ornamental flower which is very very common general institutions में, घर पे, ठीक है, या कहीं भी एकेडमिक इंस्टीट्यूट्स में कॉमनली देखने को मिल जाएगा पिटूनिया। फ्लावरिंग सीजन जो होता है जनरली यही है, दिसंबर से लेके मार्च तक। Okay, so now we will discuss the characteristics. So कुछ फ्लावर मैंने आपको अभी दिखाए, मेंबर्स जो है generally potato, petunia which is ornamental, datura which is wild, you may have seen the datura also, and Solanum nigrum. So these are some common members. FLORAL DESCRIPTION की अगर बात करें तो उसी सीक्वेंस में हम बात करेंगे। FLORAL DESCRIPTION में सबसे पहले लिखा जाता है इन्फ्लोरेसेंस। ओके, तो फर्स्ट क्या है, इन्फ्लोरेसेंस। इन्फ्लोरेसेंस क्या होता है कि जितने भी फ्लावर्स हैं वो फ्लावर्स मेन स्टेम पर या ब्रांच पर किस तरह से अरेंज है, या क्लस्टर ऑफ फ्लावर्स की अरेंजमेंट क्या है, ठीक है। तो सोलेनेसी के अंदर मेनली या तो साइमोज इन्फ्लोरेसेंस पाई जाती है या कुछ प्लांट्स में सॉलिटरी एक्सिलरी भी पाई जाती है।
देखिए साइमोज क्या होगी, आप इन्फ्लोरेसेंस का एक वीडियो है सेपरेटली, उसमें भी देख सकते हैं कि एक ब्रांच है उस पर एक फ्लावर है, फिर दूसरी ब्रांच इसी ब्रांच से निकल रही है जिस पर फ्लावर है, फिर थर्ड ब्रांच, एक ब्रांच पर एक ही फ्लावर है और ब्रांचेस से ब्रांचेस निकलते जाते हैं, ये साइमोज इन्फ्लोरेसेंस कहलाती है। ठीक है, लिमिटेड ग्रोथ है। लिमिटेड ग्रोथ क्या है कि एक ब्रांच पर एक ही फ्लावर आएगा। सोलिटरी एक्सिलरी क्या होती है कि एक्सिस पर, मान लीजिए ये कोई ब्रांच है, यहाँ से ये लीफ निकला हुआ है, ठीक है, ये दूसरा लीफ निकला हुआ है, तो लीफ के एक्सिस से यहाँ से फ्लावर अराइज होते हैं। सॉलिटरी इसलिए है क्योंकि एक ही फ्लावर अराइज होता है, एक लीफ के एक्सिस से एक ही फ्लावर अराइज हो रहा है, दूसरे लीफ के एक्सिस से दूसरा फ्लावर अराइज हो रहा है। तो ना ही ये साइमोज है ना ही ये रेसिमोज है, एक स्पेशल तरह की इन्फ्लोरेसेंस होती है सॉलिटरी इन्फ्लोरेसेंस, जिसमें सॉलिटरी एक्सिलरी या सॉलिटरी टर्मिनल होते हैं। सॉलिटरी टर्मिनल में पूरी ब्रांच के लास्ट में जाकर एक फ्लावर होता है, सॉलिटरी एक्सिलरी में लीफ के एक्सिस से फ्लावर निकलता है, एक सिंगल फ्लावर। तो सॉलिटरी एक्सिलरी और cymose, cymose is most common in some plants, there is solitary axillary. Flower की अगर बात करें, कंप्लीट फ्लावर की बात करें, जो नेक्स्ट कैरेक्टर हम डिस्कस करते हैं वो हम डिस्कस करते हैं फ्लावर। फ्लावर में हम मेनली डिस्कस करेंगे क्या बाइसेक्सुअल है, क्या ब्रैक्टिएट है, क्या पेडिसलेट है या नहीं है। ठीक है, फ्लावर के कुछ कैरेक्टर मैंने फ्लोरल टर्म्स में समझाए भी थे आपको, you can watch the previous videos. तो फ्लावर की अगर बात करूँ तो फ्लावर जो होते हैं वो दोनों केसेस हो सकते हैं, ब्रैक्टिएट भी हो सकते हैं या ई ब्रैक्टिएट भी। पिटूनिया जो होता है ब्रैक्टिएट होता है, सोलेनम निग्रम ई ब्रैक्टिएट होता है, तो ये जनरली वेरी करता है। ठीक है, उसके अलावा पेडिसलेट होते हैं फ्लावर, सिसाइल नहीं होते। पेडिसलेट होने का मतलब जो स्टॉक होता है फ्लावर का वो प्रेजेंट होता है, स्टॉक इज प्रेजेंट। अगर स्टॉक नहीं होता तो फ्लावर क्या होते हैं, सिसाइल। बिना डंडी के होते तो सिसाइल होते हैं, जो डंडी होती है प्रेजेंट है, इसलिए पेडिसलेट हम कहेंगे। बाइसेक्सुअल या हर्मोफोर्डाइट होते हैं, बाइसेक्सुअल के लिए हर्मोफोर्डाइट भी लिखा जाता है। दोनों सेक्स एक ही फ्लावर पर प्रेजेंट है, male as well as the female. ऐसा नहीं है कि मेल फ्लावर अलग है, suppose this is male flower and these are female flower. हो सकता था कि एक ही प्लांट पर, मान लीजिए ये प्लांट है, इसी पर मेल फ्लावर भी है और फीमेल फ्लावर भी, तो ये प्लांट तो होता क्या, मोनोशियस, बट फ्लावर होते क्या, यूनिसेक्सुअल। फ्लावर तो अलग-अलग सेक्स वाले होते हैं, मेल फीमेल, और प्लांट मोनोशियस होता। ओके, कभी-कभी ऐसा होता है एक पूरा प्लांट है उस पर मेल फ्लावर ही है केवल, दूसरा प्लांट पे जिस पर केवल फीमेल फ्लावर है, तो इस तरह के प्लांट कहलाते हैं डायोशियस। अगर एक प्लांट पर एक ही तरह के फ्लावर है तो फ्लावर भी यूनिसेक्सुअल है और प्लांट डायोशियस है, उसको दो, अ, स-, अ, सेक्स ऑर्गन्स की जरूरत पड़ रही है अलग-अलग प्लांट्स को। मोनोशियस का मतलब दोनों सेक्स ऑर्गन एक पर ही है, मेल भी और फीमेल पर भी, और फ्लावर इस केस में क्या है, यूनिसेक्सुअल। और हमारा जो SOLANACEAE FAMILY है उसमें क्या है, एक प्लांट है और उस प्लांट पर सारे फ्लावर्स एक जैसे हैं और सारे के सारे फ्लावर क्या है, बाइसेक्सुअल। ये कंडीशन पर्टिकुलरली कहां पाई जा रही है, SOLANACEAE FAMILY में। फ्लावर्स ही बाइसेक्सुअल है, यानी प्लांट भी मोनोशियस है as well as flowers are bisexual.
Just minutes before we have watch the some flowers, कुछ फ्लावर अभी हमने देखे थे, तो सिमेट्री की बात करते हैं अगर, तो सिमेट्री जो होती है वो एक्टिनोमॉर्फिक या रेडियल होती है। एक्टिनोमॉर्फिक या इसको रेडियल सिमेट्री भी बोलते हैं। देखिए सिमेट्री का मतलब है फ्लावर दिख किस तरह का रहा है, ठीक है। रेडियल जो है मैंने प्रीवियस लेक्चर्स में भी बताया हुआ है कि फ्लावर के बारे में जब हमने डिस्कस किया था, रेडियल सिमेट्री का मतलब होता है अगर दो से ज्यादा एक्सिस प्रेजेंट है, मान लीजिए आप इस तरह से कट करें तो फ्लावर टू इक्वल हाफ्स में डिवाइड हो जाए, ऐसे कट करें तो भी टू इक्वल हाफ्स में हो जाए, इस तरह से कट करेंगे तो भी टू इक्वल हाफ्स में, और इस तरह से कट करेंगे तो भी दो इक्वल हाफ में फ्लावर क्या हो जाएगा, कट हो जाएगा। तो अगर दो से ज्यादा या दो या दो से ज्यादा एक्सिस प्रेजेंट है फ्लावर को कट करने के लिए, जिससे फ्लावर दो, अ, इक्वल हाफ्स में डिवाइड हो जाए, तो वो एक्टिनोमॉर्फिक सिमेट्री कहलाती है। अगर केवल एक ही एक्सिस है, मान लीजिए इस तरह का कोई फ्लावर है, ठीक है, तो केवल एक यही एक्सिस है जहाँ से काटने पर ये दो इक्वल हाफ्स में डिवाइड होगा, अदरवाइज आप कहीं से भी काट लीजिए दो इक्वल हाफ्स में डिवाइड ये नहीं होगा, केवल इस एक्सिस को छोड़ के। तो केवल एक ही एक्सिस अगर अवेलेबल है टू इक्वल हाफ्स में डिवाइड करने के लिए, तो प्लांट कहलाता है, फ्लावर कहलाता है जाइगोमॉर्फिक। अगर दो या दो से ज्यादा एक्सिस है तो कहलाता है एक्टिनोमॉर्फिक। तो क्योंकि लगभग राउंड या सर्कुलर फ्लावर थे तो बहुत से एक्सिस अवेलेबल है जहाँ से कट करने पर इक्वल हाफ्स में डिवाइड हो सकता है, इसलिए जो सोलेनेसी फैमिली की सिमेट्री होती है वो क्या होती है, एक्टिनोमॉर्फिक। सो फ्लावर जो होते हैं उनकी सिमेट्री क्या होती है, एक्टिनोमॉर्फिक होती है। उसके अलावा हम कंप्लीट कह सकते हैं, ठीक है, चारों होल प्रेजेंट होते हैं इसलिए कंप्लीट फ्लावर है। परफेक्ट भी है क्योंकि दोनों सेक्स प्रेजेंट है, हर्माफ्रोडाइट है, बाइसेक्सुअल है और हाइपोगाइनस फ्लावर है। हाइपोगाइनस फ्लावर होने का मतलब है ओवरी सुपीरियर है। तो जब भी ओवरी सुपीरियर होती है उस प्लांट, उस पूरे फ्लावर को हम हाइपोगाइनस फ्लावर बोलते हैं। ओवरी सुपीरियर होने का मतलब देखिए वो एक्सिस जहाँ से चारों होर निकलते हैं थैलेमस या रिसेप्टिकल कहलाता है, ठीक है। थैलेमस से ही, थैलेमस पर ही ओवरी होती है, मान लीजिए ये ओवरी है ओ, ठीक है, तो ओवरी के नीचे से मान लीजिए ये थैलेमस का एक्सिस है, इस एक्सिस से ऊपर ओवरी प्रेजेंट है, यहीं से स्टेमन निकल रहे हैं, यहीं से पेटल्स निकल रहे हैं इस एक्सिस से, और यहीं पर सेपल्स हैं। तो बाकी तीनों होल, सेपल, पेटल और आपका एंड्रोशियम, तीनों ओवरी से नीचे प्रेजेंट है, इसका मतलब ओवरी सुपीरियर है। तो जब ओवरी सुपीरियर होती है इस तरह के फ्लावर को हाइपोगाइनस बोला जाता है। तो सोलेनेसी के अंदर ओवरी सुपीरियर होती है, इसलिए हम फ्लावर को क्या कहेंगे, हाइपोगाइनस फ्लावर है। So these are some points about the flower. उसके अलावा कुछ लोग कलर भी लिख देते हैं, चाहे तो आप कलर भी लिख सकते हैं, डिपेंड करता है पिटूनिया पर्पल है, व्हाइट है, क्या है। तो generally for example I write the white और पर्पल। मोस्टली नेचुरल कलर जो होता है इनके अंदर सोलेनेसी फैमिली में वो पर्पल होता है। पोटैटो के फ्लावर भी नेचुरली पर्पल होते हैं, पिटूनिया भी पर्पल है, सोलेनम निग्रम भी जो होता है वो पर्पल होता है। धतूरा क्या होता है, व्हाइट कलर का, या धतूरा भी पर्पल कलर में हो सकते हैं।
नेक्स्ट जो हम कैरेक्टर लिखते हैं वो लिखते हैं हम कैलेक्स, ठीक है। कैलेक्स का जनरली सीधा नंबर लिखा जाता है, तो हम यूनिट क्या होती है, सेपल। हम लिखते हैं कि सेपल्स फाइव है, पाँच सेपल मिलते हैं, पाँच ही पेटल होते हैं, पाँच ही स्टेमन होते हैं इनमें। सेपल्स जो होते हैं वो फ्यूज होते हैं, तो हम लिखते हैं गैमोसेपलस कंडीशन। जब सेपल्स आपस में फ्यूज होते हैं तो क्या लिखा जाता है, गैमो कंडीशन। फ्री होते हैं तो पॉलीसेपलस हम लिखते हैं। जनरली ट्यूब बनाए होते हैं तो ट्यूबुलर लिखेंगे, एक स्पीकर लाइक या ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर फॉर्म करते हैं, ठीक है। एस्टिवेशन लिखते हैं हम कैलेक्स में जनरली, तो वेलवेट एस्टिवेशन में होते हैं, ओके, क्योंकि जो है आपका एक दूसरे से ओवरलैप नहीं कर रहे, ट्यूब बनाए हुए हैं और एक दूसरे से क्या है, नॉन ओवरलैपिंग रीजन में है, वेलवेट एस्टिवेशन में होते हैं। कैलेक्स परसिस्टेंट होते हैं जनरली, ठीक है। ये भी एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर है सोलेनेसी फैमिली का। आप जब टोमेटो देखिए, टोमेटो भी इसका मेंबर है, लाइकोपर्सिकॉन एस्कुलेंटम। टोमेटो जब आप खरीद कर लाते हैं, बॉटनिकली वो एक फ्रूट है, तो कभी-कभी आपने देखा होगा टोमेटो पर कैलेक्स हमेशा अटैच रहते हैं। Botanically it is a fruit, जब ये फ्लावर रहा होगा तो इसके अंदर कैलेक्स रहे होंगे। फ्रूट बनने के बाद भी कैलेक्स डिटैच नहीं होते, परसिस्टेंट है, परमानेंट है, ठीक है। तो परसिस्टेंट कैलेक्स का मतलब होता है फ्रूट बनने के बाद भी डिटैच नहीं होते। आप हो सकता है मैकेनिकली बाद में डिटैच कर दें, सेलर जो होता है बेचने वाला वो डिटैच कर दे या आप घर पर लाकर डिटैच कर दे, बट नेचुरली डिटैच नहीं होते, परसिस्टेंट कहलाते हैं। परसिस्टेंट कैलेक्स जो होते हैं वो ब्रिंजल में भी देखने को मिलते हैं, ब्रिंजल भी सोलेनेसी का मेंबर है, ओके। और, अ, जो है फैबियसी में जो पी होता है, पी के अंदर भी परसिस्टेंट कैलेक्स होते हैं, मटर में भी, वो भी जो है, अ, रिमूव नहीं होते फ्रूट बनने के बाद। और एक कैरेक्टर जो हम लिख सकते हैं वो लिख सकते हैं इंफीरियर, क्योंकि ओवरी सुपीरियर है तो बाकी तीनों होल जो होते हैं वो इंफीरियर होते हैं। नेक्स्ट जो कैरेक्टर लिखा जाएगा वो लिखा जाएगा कोरोला। कोरोला सिमिलरली कैलेक्स की तरह हम पेटल्स का नंबर लिखेंगे, पेटल्स फाइव है, ठीक है, पेटल्स फाइव है और गैमो पेटल्स हैं ये भी, यानी पेटल्स भी आपस में फ्यूज होते हैं। ये भी ट्यूबुलर होते हैं, of course tube like structure form करते हैं, मेनली पेटल्स ही फॉर्म करते हैं ट्यूब्स को, ठीक है। उसके अलावा ये भी जो होते हैं इनके भी एस्टिवेशन लिखेंगे तो वेलवेट होते हैं। परसिस्टेंट यहाँ नहीं लिखेंगे क्योंकि फ्रूट बनने के बाद पेटल्स जो होते हैं वो मॉडिफाई हो जाते हैं या डिटैच हो जाते हैं। इंफीरियर लिखेंगे क्योंकि ओवरी सुपीरियर है तो पेटल्स भी इंफीरियर होंगे, कोरोला भी इंफीरियर होंगे, ठीक है। उसके अलावा आप कलर लिख सकते हैं, अगर पर्पल कलर है, व्हाइट कलर है या जो भी कलर है वो भी हम मेंशन कर सकते हैं पेटल्स में। नेक्स्ट लिखा जाता है एंड्रोशियम, ठीक है। एंड्रोशियम की यूनिट होती है स्टेमन, तो स्टेमन का जो नंबर होता है वो होता है फाइव। पेंटामेरस फ्लावर होते हैं, डायकॉट की फैमिली है सोलेनेसी, डायकॉट प्लांट्स की। तो स्टेमन का जनरली नंबर क्या होता है, फाइव होता है, ओके। स्टेमन जो होते हैं सारे पॉलीएंड्रस होते हैं, अलग-अलग होते हैं, रिसेंटली प्रीवियस वीडियो में मैंने बताया था एंड्रोशियम का कोइजन, एंड्रोशियम का आपस में क्या रिलेशन है, तो वहाँ पे मैंने बताया था पॉलीएंड्रस कंडीशन, ये फिलामेंट ये एंथर, ये फिलामेंट ये एंथर, ये filament anther, filament anther and filament anther, ऐसे पाँचों जो एंथर हैं और उनके फिलामेंट, यानी पाँचों जो स्टेमन है वो कहीं एक कॉमन एक्सिस पर अटैच नहीं है, सारे आपस में फ्री हैं। तो इस कंडीशन को बोलते हैं पॉलीएंड्रस कंडीशन। स्टेमन्स आपस में तो कहीं भी अटैच नहीं है, लेकिन स्टेमन पेटल के साथ अटैच होते हैं, तो उस कंडीशन को हम बोलते हैं एपीपेटलस कंडीशन। अगर आप पेटल्स को डिटैच कर देंगे पिटूनिया के अंदर या दतूरा के अंदर या पोटैटो के फ्लावर के अंदर, तो उसके साथ साथ स्टेमन्स भी डिटैच हो जाएँगे, क्योंकि क्या है वो एपीपेटलस कंडीशन में है, पेटल्स के साथ अटैच है, ठीक है। उसके अलावा इंट्रोज होते हैं, मैक्सिमम इंट्रोज ही होते हैं, रेयरली एक्सट्रोज हो सकते हैं, ठीक है। दतूरा में या पिटूनिया में इंट्रोज एंथर देखने को मिलते हैं। इंट्रोज का मतलब पेटल से नीचे की तरफ अंदर की साइड प्रेजेंट होते हैं। ये भी इंफीरियर होंगे क्योंकि ओवरी सुपीरियर है, तीनों इंफीरियर होंगे, कैलेक्स, कोरोला एंड एंड्रोशियम। उसके अलावा हम एक मेन पॉइंट जो लिखते हैं इसमें वो लिखते हैं थीका का नंबर। तो बायाथीकस होते हैं एंथर, एक लोब में दो स्पोरेंजियम होंगे, this is one lobe, this is second lobe, एक लोब में दो स्पोरेंजियम है, टोटल चार स्पोरेंजियम है, तो ये बायाथीकस एंथर है। ये मोनोथीकस एंथर होता है, एक लोब में एक ही स्पोरेंजियम, दो लोब दो ही स्पोरेंजियम, तो बायाथीकस एंथर होते हैं SOLANACEAE FAMILY के अंदर। ओके, फिर हम लिखते हैं गाइनोशियम को। गाइनोशियम में देखिए सबसे पहले कार्पल्स का नंबर लिखा जाता है, ठीक है, कितने कार्पल है, तो बाई कार्पलरी ओवरी होती है, bicarpellary bilocular. Generally maximum plants में, ठीक है, ऑलमोस्ट ऑल प्लांट्स में जितने चैम्बर होते हैं उतने ही कार्पल होते हैं। देखिए ओवरी में लोक्यूल्स का मतलब है सीधे सीधे चैम्बर, कि कितने जो है उसके अंदर चैम्बर है, कितने एक तरह से खांचे हैं, हम ये कह सकते हैं। तो ओवरी एक सिंगल चैम्बर नहीं थी, ये सिंगल या यूनिलोक्यूलर ओवरी है, इसमें दो पार्टीशन हो गए, तो ये कहलाता है फर्स्ट लोक्यूल, ये कहलाता है सेकंड लोक्यूल। अब एक डिफरेंट चीज होती है कार्पल। कार्पल का मतलब होता है ओव्यूल कंटेनिंग स्ट्रक्चर, कि ओव्यूल्स को कंटेन करने वाला जो पूरा स्ट्रक्चर है वो कार्पल कहलाएगा। तो एक कार्पल तो यहाँ है, ये, ये अपने ओव्यूल रखता है, दूसरा कार्पल ये है, ये अपने ओव्यूल रखता है। रेड कलर से जो मेंशन किए ये कार्पल है, ये स्पोरोफिल्स हैं, ठीक है। अब कार्पल जो होंगे ओव्यूल रखेंगे, तो ओव्यूल जिस टिश्यू पर बोर्न होते हैं उस टिश्यू को बोला जाता है प्लेसेंटा। तो मैं ग्रीन कलर से ड्रॉ कर रहा हूँ प्लेसेंटा। तो दोनों कार्पल्स का, इस कार्पल का ये प्लेसेंटा था, दूसरे का ये, तो ये पूरा दोनों मिलकर दोनों प्लेसेंटा ने एक एक्सिस बना लिया जो दोनों कार्पल के लिए कॉमन है ये एक्सिस। और इस एक्सिस पर या इस प्लेसेंटा पर ओव्यूल्स बोर्न है। पिंक कलर से मैंने ओव्यूल दिखाए हुए हैं।
ठीक है, तो ये दो कार्पल है या दो चैम्बर है, यही मैंने लिखा है, बाई कार्पलरी बाईलोक्यूलर। दोनों कार्पल्स आपस में फ्यूज हैं। अगर ऐसा होता कि ये ओवरी होती, ये एक कार्पल होता, ये दूसरा कार्पल, ऐसा होता तो कार्पल्स फ्यूज नहीं थे, तो हम लिखते एपोकार्पस कि कार्पल्स फ्यूज नहीं है। बट मैक्सिमम जहाँ पर दो से या दो से ज्यादा कार्पल्स होते हैं वो फ्यूज ही होते हैं, तो फ्यूज के टाइम पे हम लिखते हैं सिन कार्पस। तो सोलेनेसी में इस तरह की ओवरी है तो क्लियरली दिख रहा है कि सिन कार्पस, कार्पल्स आपस में फ्यूज हैं। ठीक है, तो यहाँ हम लिखेंगे सिन कार्पस, दो ही कार्पल्स हैं आपस में फ्यूज हैं। प्लेसेंटेशन हम लिखेंगे, अभी मैंने बताया एक्साइल प्लेसेंटेशन होती है। ठीक है, दोनों कार्पल्स मिलकर एक एक्सिस बना रहे हैं कॉमन, कॉमन। हर एक कार्पल में ओव्यूल्स मैनी है, ऐसा नहीं है कि एक कार्पल में एक ही ओव्यूल है। For example this is ovary, this is one carpel, this is second carpel, हो सकता था इनमें एक एक ओव्यूल होते, बट ऐसा नहीं है, ओव्यूल्स का नंबर भी ज्यादा है तो ओव्यूल्स मैनी हम ये भी मेंशन करेंगे। ठीक है, उसके अलावा जो होता है आपका ओवरी सुपीरियर है, क्योंकि आप गाइनोशियम डिस्कस कर रहे हो तो ओवरी को यहीं डिस्कस करेंगे। ओवरी जो है वो सुपीरियर है। यहाँ हाइपोगाइनस लिखने की जरूरत नहीं है, हाइपोगाइनस फ्लावर होता है ना कि ओवरी हाइपोगाइनस होती है। ठीक है, तो मेनली यही जो है आपके कैरेक्टरिस्टिक्स लिखे जाते हैं गाइनोशियम में। उसके बाद फ्रूट मेंशन करना जरूरी नहीं है, ऑल्दो आप मेंशन कर सकते हैं। फ्रूट बेरी होता है इसका या कैप्सूल होते हैं। देखिए कैप्सूल वो जो एक एनवेलप ओपन होकर उसके अंदर से सीड निकले, और बेरी फ्रूट वो होते हैं जिनको आप डायरेक्ट खा सकते हैं। ठीक है, जैसे आपका मर्ल बेरी है या ठीक है ब्लैकबेरी है, रस्पबेरी है, बहुत से बेरी टाइप फ्रूट होते हैं जिनको डायरेक्ट आप खा सकते हैं। कैप्सूल पहले एक ओपन होती है कैविटी, उसके अंदर से सीड निकलते हैं, तो दोनों तरह के फ्रूट देखने को मिलते हैं। अब मेन बात करते हैं हम फ्लोरल फॉर्मूला की। अगर हमें कैरेक्टरिस्टिक्स पता है सारे तो हम जनरली फॉर्मूला भी लिख सकते हैं। फॉर्मूला लिखते वक्त एक रूल होता है कि सबसे पहले हम लिखेंगे ब्रैक्टिएट है या ई ब्रैक्टिएट है। अगर ई ब्रैक्टिएट है तो आप ई बी आर लिख सकते हैं, ब्रैक्टिएट है तो बी आर लिख सकते हैं। अगर ई ब्रैक्टिएट है तो मेंशन करना जरूरी नहीं है, आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। ठीक है, ब्रैक्टिएट या ई ब्रैक्टिएट मेंशन करना। तो मान लेते हैं हम कोई ऐसा फ्लावर ले रहे हैं जो ब्रैक्टिएट है, तो मैंने लिख दिया बी आर. ठीक है, उसके बाद सिमेट्री लिखी जाती है कॉमा लगाकर। सिमेट्री है एक्टिनोमॉर्फिक, यहाँ पर हमने देख लीजिए लिखी थी सिमेट्री दिस वन। एक्टिनोमॉर्फिक के लिए सिंबल होता है ये इस तरह से, जाइगोमॉर्फिक के लिए ये परसेंटेज का सिंबल होता है। तो यहाँ एक्टिनोमॉर्फिक है तो मैं सिंबल लगा रहा हूँ एक्टिनोमॉर्फिक का। पहले ब्रैक्ट फिर सिमेट्री, उसके बाद सेक्सुअलिटी लिखी जाती है। बाइसेक्सुअल के लिए ये फीमेल और ये मेल, तो ये सिंबल होता है बाइसेक्सुअल का। ठीक है, ब्रैक्टिएट फिर सिमेट्री फिर सेक्सुअलिटी, क्या होमोसेक् क्या यूनिसेक्सुअल है या बाइसेक्सुअल है। उसके बाद लिखा जाता है कैलेक्स या सेपल्स। कैलेक्स के लिए के होता है लेटर कोड के।
फिर यहाँ नंबर लिखा जाएगा, नंबर कितने हैं सेपल्स? पाँच, तो हम लिखेंगे के फाइव। फिर हम देखेंगे क्या पॉलीपेटलस है या गैमोसेपलस है, गैमोसेपलस है या पॉलीसेपलस है। अगर फ्री होंगे तो यहाँ ब्रैकेट नहीं लगेगा फाइव के साथ, अगर फ्यूज होंगे तो ब्रैकेट लगेगा, तो यहाँ तो सेपल्स फ्यूज हैं तो हम यहाँ पर ब्रैकेट लगाएँगे। फिर हम लिखेंगे कोरोला। कोरोला का सिंबल होता है सी। कोरोला में पेटल्स का नंबर लिखा जाएगा, सी विल बी फाइव। हम देखेंगे क्या पेटल फ्यूज है या फ्री है, गैमोसेपलस है, फ्यूज है, तो फ्यूजन के लिए हमेशा ब्रैकेट लगते हैं, तो यहाँ भी ब्रैकेट लगेगा। फिर हम कॉमा लगाएँगे, ठीक है। फिर हम लिखेंगे एंड्रोशियम। एंड्रोशियम की यूनिट होती है स्टेमन। एंड्रोशियम का लेटर कोड होता है ए। ए में हम नंबर स्टेमन का लिखेंगे, स्टेमन है पाँच, ए फाइव मैंने लिख दिए। क्या ये फ्री है या फ्यूज है? पॉलीएंड्रस कंडीशन है तो ये फ्यूज तो नहीं है, तो इसके साथ ब्रैकेट नहीं आएगा। लेकिन एक चीज ध्यान देने की है कि क्या स्टेमन्स जो है वो एपीपेटलस है, यानी वो पेटल्स के साथ फ्यूज है, तो हम इस तरह से एरो लगाकर दिखाएँगे कि सी और ए आपस में फ्यूज्ड है, ठीक है। ये कंडीशन ध्यान रखिएगा, एपीपेटलस को रिप्रेजेंट करती है। फिर हम लिखते हैं गाइनोशियम। गाइनोशियम में हम क्या लिखेंगे? ओवरी का नंबर नहीं लिखेंगे, ओवरी हमेशा एक ही होती है। हम लिखेंगे कार्पल का नंबर, बाई कार्पलरी, दो कार्पल्स हैं, जी टू। देखिए क्या कार्पल फ्यूज है या फ्री है, सिन कार्पस कंडीशन है तो यहाँ ब्रैकेट लगाना पड़ेगा। ओवरी सुपीरियर है तो ये चीज ध्यान रखिएगा, देखिए ओवरी सुपीरियर है तो नीचे अंडरलाइन करेंगे, अगर ओवरी इंफीरियर होती तो ऊपर अंडरलाइन करते। ध्यान देने की बात है, उल्टा है यहाँ पर, सुपीरियर को नीचे पोजीशन मिल रही है तो सुपीरियर है तो मैंने नीचे अंडरलाइन कर दिया है, फ्यूज थे इसलिए मैंने ब्रैकेट लगा दिया है। तो ये जो होता है आपका फॉर्मूला बनता है। फिर रिपीट कर रहा हूं सीक्वेंस, क्या ब्रैक्टिएट है, क्या सिमेट्री है, क्या सेक्सुअलिटी है, कैलेक्स के लिए के, कोरोला के लिए सी, एंड्रोशियम के लिए ए और गाइनोशियम के लिए जी। नंबर हम लिखते हैं सेपल, पेटल और स्टेमन एंड कार्पल्स, इनका हम फाइनली नंबर लिखते हैं। तो ये है आपका फॉर्मूला। अब अगर फॉर्मूला पता है, कैरेक्टर पता है, तो हम डायग्राम भी ड्रॉ कर सकते हैं। क्विकली मैं इसका डायग्राम भी ड्रॉ कर देता हूं।